जय जोहार, 36 गड़ के राजपाल, स्रीमान विश्व फुशन हरिचंदन जी, हमारे लोगप्रिय, सांसत के मेरे दोनों साथी, और प्रदेश के विधायक, सांसत गर्ण, जिला परिशत, तालुका परिशत के प्रतिनिती, देवी और सजनों, विक्सित भारत का सपना, तब सिद्ध होगा, जब हर प्रदेश, हर जीला, हर गाउं विक्सित हो, इस संकल्प को शक्ती देने के लिए, आज यहां लगभग, 27,000 करोड रुपिय की योजनाओं का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है, मैं आप सभी को, 36 गड़ की जनता को, बहुत बहुत बधाई देता हूँ, मेरे परिवार जनो, विक्सित भारत के लिए, फिजिकल, डिजिटल और सोशल इंफ्रास्रक्टर भी, बविश्य की जरुरतों के हिसाब से होना चाहिए, यही वज़े हैं, हमारी सरकार ने, पिछले नव वर्षों में, इंफ्रास्रक्टर पर होने वाले खर्च को बढ़ा कर, इस साल, दस लाग करोड रुपे कर दिया है, यह पहले के मुकामले, छे गुना ज़्यादा है, साथियों, यह जो आज देश में, रेल, रोड, एरपोर्ट, पावर प्रोजेक्ट, गाडियां, गरीबों के घर, स्कूल, कॉलेज, अस्पताल बन रहे हैं, इन सब में स्टील का बहुत बड़ा महत्व है, स्टील निर्माण में भारत आत्मनिर्वर हो, इसके लिए बीते नव वर्षों में अनेक कदम उठाए गए हैं, एक बड़ा स्टील निर्माणता राज्य होने के नारण, 36 गड़ को इसका भहुत लाब मिल रहा है, 36 गड़ की इसी भूमिका को विस्तार देते हुए, आज नगरनार में भारत के सबसे आदूनिक स्टील प्रांट में से एक का लोकारप्ण हुआ है, यहां बनने वाला स्टील भारत के ओटोमोबिल, एंजिनरिंग और तेजी से बढ़ते हैं, डिफेंस मैनिफेक्टरिंग सेक्टर को बहुत काम आने वाला है, नई हुरुजा देने वाला है, यानि बस्तर में जो स्टील बनेगा उससे हमारी सेना भी ससकत होगी और रक्षान निर्यात में भी भारत का डंका बजेगा, इस स्टील प्रांट के कारण बस्तर सहीत आसपास के इलाकों के करीब परीब पच्चास हजार नव जवानों को रोजगार मिलेगा, केंदर सरकार बस्तर जैसे हमारे आकांची जिलों के विकास को जिस प्रकार प्राक्ठिक्ता दे रही है, उस मिशन को भी ये स्टील प्लांट नई गती देगा, मैं इसके लिए बस्तर के 36 गड़ के नव जवानों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, साथियों बीते नव वर्षों में केंदर सरकार का विशेश फोकस कनेक्टिविटी पर रहा है, 36 गड़ कोपी, एकोनॉमिक कोरिडोर्स और आधुनी हाइवे मिले हैं, 2014 से पहले की तुलना में 36 गड़ का रेल बज़ेट करीब करीब 20 गुना बढ़ाया गया है, आज राज्य में रेलवे की कई बड़ी परियोजनाई चल रही है, आज हादी के इतने वर्षों में भी, अब तक 36 गड़ के ताड़ो की को रेलवे के नक्षे में जगर नहीं मिली थी, आज ताड़ो की को नई रेल लाइन की सौगात मिल रही है, इससे आदिवासी साथियों को सुविदा भी मिलेगी, और खेती किसानी से लेकर बन उत्पादों का परिवहन भी आसान हो जाएगा, राइपूर अंतागट डेमू ट्रेन से अब ताड़ो की ताड़ो की भी जुड़ चुका है, इससे राजधनी राइपूर आना जाना आसान हो जाएगा, जगदलपूर दंतेवाड़ा रेल लाइन दोहरी करन प्रोजेक्ट से आवाजाई भी आसान होगी, और उद्योगों की लोजिस्टिक कॉस्ट भी कम होगी, रेलवे की ये सारी परियोजना आए, इस खेत्र में बड़ी संख्या में रोजगार के नए आवसर भी बनाएगी, साथियों, मुझे खुशी है कि 36 गण में रेलवे ट्रेस के शत्व प्रतिशद बिजली करन का काम पूरा कर लिया गया है, इससे रेल की स्पीड भी बड़ेगी और 36 गण की हवा को साप सुत्रा रखने में भी मदद मिलेगी, 36 गण में रेल नेट्वर्क के पूरी तरह बिजली करन के बाद राज्य में बन्दे भारत एक्सप्रेस का भी संचालन किया जा रहा है, साथियों, आने वाले वर्षों में भारत सरकार 36 गण के रेलवे स्टेशनों का भी काया कल्प करने जा रही है, राज्य के तिस से जादा स्टेशनों को, अमरिद भारत स्टेशन योजना के तहर चिन्नित किया गया है, इन में से साथ स्टेशनों के पुनर विकास का सलान्यास किया जा चुका है, बिलास्पूर, राइपूर और दूर्ग स्टेशन के साथ ही, आज जगदलपूर स्टेशन का नाम भी इसी सुची में जुड़ गया है, आने वाले दिनों में जगदलपूर स्टेशन शहर का प्रमुक केंद्र बनेगा, और यहाँ पर यात्री सुविधाओं को उन्नत बनाये जाएगा, बिते नव वर्षों में राज के 120 से ज़्यादा स्टेशनों पर मुक्त भाई भाई की सुविधा उपलब्द कराई गई है, साथियों, 36 गड़ की जनता, हर बहन, बेटी और युवा के जीवन को सुगम बनाने के लिए भारत सरकार हर संभव प्रयास कर रही है, आज जिन परियोजनाओं का लोकारप्रण और सिलान्यास हुआ है, उनसे 36 गड़ में प्रगती की गती तेज होगी, रोजगार के नए आउसर बढ़ेंगे और नए उद्यमों को प्रोच्शाहन मिलेगा, मैं आपको विश्वाद दिलाना चाहता हूँ, कि आगे भी हम इसी गती से निरंतर 36 गड़ को आगे बढ़ाते रहेंगे, भारत का भाग्य बदलने में, 36 गड़ भी अपनी बहुत बड़ी भूमी का अदा करेगा, मैं इन सभी प्रोजेक्स के लिए, 36 गड़ के लोगों को फिर से बढ़ाई देता हूँ, ये छोटा सा कारकम, सरकारी कारकम रहा है, तो यहां मैं और ज़्यादा बाते बताने के लिए आपका समय नहीं लेता हूँ, अभी दस मिनिट के बाद, मैं दूसरे एक सार्वजेनिक कारकम में बहुत सारे विशये, 36 गड़ के नागरीकों के लिए जरूर बताऊंगा, विकास की बहुत सारी बाते, वहां मैं 36 गड़ के नागरीकों से साज़ा करूंगा, गवर्णर स्री यहां तक आये समय निकाला, इसके कारण कम से कम राज्ये का प्रतनीजित्मतों नजर आ रहा है, राज्पाल जिजी को 37 गड़ की इतनी चिंता है, 36 गड़ के विकास की इतनी चिंता है, यह अपने आप में एक सुखत संदेश है, बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं सबका, नमस्कार!